Friends, welcome to my channel. आज हम यहाँ पे बना रहे हैं matar paneer, जिसको खाने के बाद आप shahi paneer भी खाना भूल जाएंगे। वो इतना टेस्टी बनेगा कि आप सोच भी नहीं सकते। इसको बनाने के लिए मैंने ये देखिए 500 ग्राम जो है Paneer लिया हुआ है। और ये देखिए ये जो matar है ये मैंने वन के जी लिए थे, मीन्स टू वन किलो, और उसमें से मेरे 500 ग्राम ही matar निकले हैं। ये देखिए ये matar है मेरे, इसको मैंने निकाल लिया है। और ये देखिए मैंने इसके लिए दो प्याज लिए हैं, ये अदरक और ये हरी मिर्च। मिर्च आप ज़्यादा या कम भी कर सकते हैं। और ये टमाटर लिए हैं, बड़े टमाटर हैं साइज़ में, जैसा कि आपको ये देखिए दिखाई दे रहा है। इस तरह के मैंने ये छः लिए हैं। अब कुकर लिया है, कुकर में हम पहले, मैं घी बहुत कम यूज़ कर रही हूँ, ये देखिए बस इतना ही डालूँगी, लेकिन हमारी सब्ज़ी इतनी ज़्यादा टेस्टी बनेगी वो कैसे, क्योंकि मैं इसमें एक और न्यू चीज़ ऐड कर रही हूँ जिससे ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनेगी। हेल्दी तो इतनी कि विटामिनों से भरपूर वाली बात होगी इस सब्ज़ी में। अब इसमें मैंने ये देखिए जीरा डाल लिया था। अब इसमें मैं प्याज डालूँगी। प्याज है ये मैंने रफली कट किए हुए हैं। अब इसको हम इसमें अब हम डालेंगे वो जो हमारा Ginger था, अदरक मीन्स टू, वो ऐड करेंगे। ये देखिए अदरक हमने लिया है। अब इसको भी हम, हम जैसे लाइट ब्राउन होने तक इसको रोस्ट करेंगे। ये देखिए हमने कर लिया है, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है। अब हम ये मिक्सी का जार लिया है, उसमें मैंने ये देखिए हरी मिर्च डाल दी है। फिर मैंने जो, जो टमाटर थे वो भी रफली ऐसे कट कर लिए थे, वो भी इसमें हमने डाल लेने अब सारे के सारे। ये देखिए इस तरह से इसमें हमने वो सारे हमारे जो टमाटर हैं वो जल्दी से अब डाल लेने हैं हमने। ये देखिए ये मैंने सारे ही रफली कट किए हुए हैं, क्योंकि ये मिक्सी में पीस कर तो जैसे महीन हो ही जाने हैं, बारीक हो जाएंगे, इसलिए मैंने इसको रफली कट कर लिया था। ये देखिए इसका जो पानी है वो भी नहीं फेंकना है, वो भी मैंने इसी में डाल दिया है, क्योंकि एक्स्ट्रा से हम कोई भी पानी इसमें नहीं डालते हैं। अब हमने जो हमारा तड़का तैयार किया था प्याज और अदरक का, आप चाहे तो लहसुन भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैंने लहसुन नहीं डाला था। अगर आप डालना चाहते हैं तो वो भी पाँच छः कलियाँ इसमें डाल सकते हैं फ्लेवर के लिए। और इसमें मैंने ये देखिए तड़का सारा डाल लिया है। अब हम इसको मिक्सी में इस तरह से पीस लिया है। अब ये देखिए मेरे कुकर में बिल्कुल भी घी नहीं है, देखिए फिर भी मेरी सब्ज़ी में कितना घी आएगा, ये कहाँ से आएगा, आज आपको वही चेक करना है। आपको मैं वही, तभी तो हमारी सब्ज़ी ये हेल्दी बनेगी ना। और इसमें बिल्कुल भी नहीं है। अब मैं इसमें ये सारा तड़का डाल दूँगी जो हमारा हमने जो हमने मिक्सी में पीस लिया था ना, वो वाला।
इसमें मैंने ये देखिए सारा रब डाल लिया है। अब इसमें हम डालेंगे हल्दी। ये देखिए मैंने ये स्मॉल स्पून है वो हल्दी का डाल लिया है अब इसमें, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है। और ये देखिए थोड़ा सा और डाला है क्योंकि कहीं जैसे होता है ना कम ना रह जाए सब्ज़ी, क्योंकि ज़्यादा बनेगी। और नमक है वो हम स्वाद अनुसार डाल रहे हैं। मेजरमेंट आप जैसे करके रखें ना उसके अकॉर्डिंग। ये देखिए मेरा नमक कभी कम ज़्यादा नहीं होता क्योंकि मैं मेजरमेंट करके रखती हूँ। वो स्पून मैंने एक रखा हुआ है उसी से मैं डालती हूँ। आप भी इसी तरह से घर पे कोई भी स्पून को इसी तरह से कर लें ताकि ये देखिए अब इसको ऑयली बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ मलाई, जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है। इसके विटामिन के बारे में तो आपको ज़्यादा पता ही है, तो इसीलिए मैं कह रही थी ना कि हमारी सब्ज़ी है ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनने वाली है और डिलीशियस तो इतनी कि shahi paneer भी खाना भूल जाओगे आप। तो इसकी मैंने एक कटोरी अब इसमें डाल दी है, ये देखिए। अब इसको हम जो तड़का है बनने देंगे, मिक्स करते हैं। चलिए पहले इसको इस तरह से हमने इसको मिक्स कर लेना है। अब इसको ढककर पकने के लिए छोड़ देना है, लेकिन बीच बीच में इसे चलाते रहना, कहीं ये जल ना जाए। ये देखिए मैंने मीडियम फ्लेम पर रखा हुआ है इसको और बीच बीच में मैं इसको चलाती जाती हूँ ताकि हमारा तड़का कहीं नीचे से लग ना जाए। ये देखिए इस तरह से ये अभी बन रहा है। अभी फिर से मैं इसको ढककर छोड़ दूँगी थोड़ी देर के लिए, जैसे तीन चार मिनट के लिए। ये देखिए मैंने छोड़ दिया था, तो अब ये देखिए फिर ऐसे ही बन गया हमारा। ये देखिए हो गया ना गाढ़ा हो गया ना, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है। ये देखिए, लेकिन अभी ये कुछ भी नहीं हुआ है। अभी इसमें जो मैं चीज़ें डालूँगी ना उससे ये सब्ज़ी का टेस्ट और हेल्दी हमारी इतनी ज़्यादा बनेगी आप सोच भी नहीं सकते। अब इसमें हम डालेंगे मटर, उसको मैंने धो लिया था अच्छी तरह से, वॉश कर लिया था। अब उसको मैंने ये देखिए इसमें डालना है हमारे तड़के में। ये देखिए इस तरह से हमने सारे अपने जो है मटर डाल लेने हैं इसमें। ये देखिए हमने सारे मटर डाल लिए हैं। अब इसमें अब इसको थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। ये देखिए अब इसमें हम डालेंगे हमारे Paneer. Paneer का साइज़ आप किसी भी तरह से कट कर सकते हो, मैंने इस तरह से कट किया है, आपको जैसा पसंद है आप उस तरह से कर सकते हो। ये देखिए मैंने इस तरह से कटिंग किया है, आप जैसे भी मर्ज़ी आपकी इच्छा है वैसे आप कट कर सकते हो। अब इसमें मैं डालूँगी पानी। वो पानी में कौन सा डालूँगी देखिए आप देख सोचिए ये रेड पानी कैसे कहाँ से आया। तो जो हमारा मिक्सी जार था ना, ये देखिए मिक्सी जार था, उसमें इर्द गिर्द कितना ज़्यादा लगा होता है ना हमारा तड़के का जो होता है, तो उसमें मैंने हमारा एक गिलास पानी डाल लिया था और उसको अच्छे से मिक्स कर लिया था।
शेक कर लिया था तो उसका जो हमारा तड़के का सारा मतलब था ना मैट बैटर हमारा सारा उसमें पानी में आ गया था तो उसमें मैंने डाल दिया। अब एक कटोरी मलाई और डाल दूँगी। बन गई ना हमारी सब्ज़ी, बहुत ज़्यादा हेल्दी हेल्दी। तो आप इसको बनाने की जो रेसिपी है ना, वो उसके, वो तो आपको न्यू लगेगी ही, खाने में भी इसका टेस्ट इतना ज़्यादा अच्छा होगा ना कि जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। अब इसको हम मिक्स करेंगे और इसका फ्लेवर बनाने के लिए अब इसमें हम डालेंगे एक और चीज़। पहले हम पानी डाल लें क्योंकि ये ज़्यादा थिक है, आपको थिक चाहिए तो ठीक है, नहीं तो मैंने अभी एक आधा गिलास और डाल दिया है पानी का। ये देखिए इस तरह से हमारी सब्ज़ी हो गई है। अब इसका फ्लेवर बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे kitchen king. You know kitchen king के बगैर तो जो कहते हैं ना किंग इज़ किंग, सो हम इसमें अब किचन किंग डाल रहे हैं, तभी तो हमारी सब्ज़ी भी सुपर सुपर होगी ना। तो इसमें मैंने ये देखिए किचन किंग डाली, ये मैंने एक चम्मच के अकॉर्डिंग डाला है बस। मुझे तो एस्टिमेट मैंने जैसे ऐसी डाली है तो आप एक चम्मच डाल लें इसमें और मिक्स करें। और कुकर को बंद कर कर सीटी एक दिलानी है, ज़्यादा नहीं दिलानी है क्योंकि ज़्यादा आप सीटी दिलाओगे तो हमारे जो मटर हैं वो बिल्कुल ख़राब हो जाएंगे। हमने सिर्फ एक सीटी दिलाकर अब इसको ओपन करना है। ये देखिए कितनी अच्छी, ये देखिए कितना घी घी आ गया ना हमने सब्जी में, जबकि घी बिल्कुल हमारा तड़के जितना ही था। आपको दिखा था ना मेरा कुकर बिल्कुल खाली था। अब ये देखिए कितनी ऑयली ऑयली बन गई है। ये किसके कारण बनी है? हमारी मलाई के कारण। और इसका शेड भी कितना अच्छा आ रहा है ना, जैसे shahi paneer की तरह आ रहा है। और इसका टेस्ट तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और जैसे कहते हैं ये इससे ज़्यादा आपने हेल्दी ना कभी नहीं खाई होगी, ये आप हमेशा याद रखें। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे मसाले। ये मैंने इसमें डाला है काली मिर्च, अब इसमें डाला अमचूर, अब इसमें ये देखिए थोड़ा सा और अमचूर डाल दिया था। अब इसमें मैंने थोड़ा सा Garam Masala डाला था, ये देखिए, क्योंकि किचन किंग डाल लिया इसलिए Garam Masala थोड़ा सा ही डाला मैंने इसमें। अब इसको हम मिक्स कर देंगे और इसको सर्विंग बाउल में सर्व करेंगे। ये देखिए। और आपको ये मेरी new recipe कैसी लगी आप मुझे ये कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करना तो प्लीज़ बिल्कुल भी मत भूलें, क्योंकि ये इतनी ज़्यादा हेल्दी और डिलीशियस रेसिपी है, इसके बारे में तो कोई भी सोच भी नहीं सकता। और आपको ये रेसिपी ये मेरी कैसी लगी आप मुझे ये कमेंट करके तो बताएं ही, ताकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करता है आपसे अच्छी अच्छी और healthy recipes शेयर करने की। Thank you very much.